कुरान मजीद में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों काबील व हाबील का किस्सा। हज़रत आदम और हव्वा अलैहिमुस्सलाम से बहुत औलाद हुई। इन्हीं में से दो बच्चे काबील व हाबील थे। काबील बड़ा लड़का था, लेकिन यह माँ बाप का कहना नहीं मानता था। हाबील छोटा भाई था जो माँ बाप का कहना मानता था। अकुलीमा एक लड़की थी जिससे काबील शादी करना चाहता था, मगर हज़रत आदम व हव्वा अलैहिस्सलाम उसकी शादी अपने छोटे बेटे हाबील से करना चाहते थे, जो नेक और शरीफ था। इसलिए काबील अपने माँ बाप और भाई का दुश्मन हो गया। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम दोनों कुर्बानी करके पहाड़ पर रखाओ, जिसकी कुर्बानी कबूल होगी उससे अकुलीमा की शादी की जाएगी। अल्लाह ताला को अपने नेक बंदे पसंद होते हैं और वह उनकी मदद करता है। आसमान से एक आग आई और हाबील की कुर्बानी को ले गई, यानी हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई। अब उसके भाई काबील को बहुत गुस्सा आया। उसने हाबील से कहा कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। हाबील ने कहा, अल्लाह नेक बंदों की कुर्बानी कबूल करता है, अगर तुम मुझसे लड़ोगे तो मैं तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा। आखिर एक दिन काबील ने हाबील को कत्ल कर दिया। दुनिया में यह पहला कत्ल था जो काबील ने अपने भाई हाबील का किया। कत्ल करने के बाद काबील को फिक्र हुई कि हाबील की लाश का क्या करे, किस तरह छुपाए। उसने देखा कि एक कौवा चोंच से जमीन खोदकर एक दूसरे मरे हुए कौवे को दफन कर रहा है। तब उसने भी अपने भाई हाबील को जमीन खोदकर दफन कर दिया और खुद जाकर आग की पूजा करने लगा। हज़रत आदम व हव्वा अलैहिमुस्सलाम को बहुत रंज हुआ। सबक। दोस्तों, काबील व हाबील दोनों भाइयों के झगड़े से हमको सबक लेना चाहिए। हमारा हकीकी भाई या मुसलमान भाई अगर हम पर ज्यादती करे तो बेहतर यह है कि हम सब्र करें और अपने भाई पर हाथ न उठाएं। काबील ने अपने भाई को कत्ल किया, कियामत तक लोग उस पर लानत करते रहेंगे और आखिरत में अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक हुआ। और हाबील को कियामत तक लोग अच्छा कहते रहेंगे और वह जन्नत का वारिस हुआ।